नमस्कार, मैं PRADYUMN TIWARI आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्तियों का जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आपका जन्म रोहिणी नक्षत्र में हुआ है, यानी कि जिस दिन रोहिणी नक्षत्र था उस दिन आपका जन्म हुआ है, तो ये जीवन फल आपके लिए है। तो आइए जान लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्तियों का जीवन कैसा होगा। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र के स्वामी ग्रह चंद्रमा हैं और रोहिणी नक्षत्र के देवता सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी हैं। कुछ लोग रोहिणी नक्षत्र के देवता प्रजापति को भी मानते हैं, लेकिन हम दोनों को मानेंगे, ब्रह्मा जी को भी और प्रजापति को भी। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक के नेत्र विशेष आकर्षक होते हैं। ये बड़े प्रभावशाली व्यक्तित्व के होते हैं, ये सुंदर होते हैं। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक सुंदर तो होते ही हैं, इनको सौंदर्य प्रसाधन, श्रृंगार, अलंकरण विशेष प्रिय होता है। इनको सजना धजना बहुत अच्छा लगता है। ये अपनी सुंदरता पर विशेष ध्यान देते हैं और ये अच्छे अच्छे वस्त्र धारण करने वाले होते हैं। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक महाभाग्यशाली होते हैं। इनका भाग्य इनका साथ हमेशा देता है। ये प्रचुर लाभी होते हैं, बड़े धनवान होते हैं और इसी कारण से लोग इनसे ईर्ष्या भी करते हैं। कभी-कभी ये बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं, इस कारण से भी लोग इनसे ईर्ष्या करते हैं, जलने लगते हैं। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र औरतों के लिए बहुत अच्छा है, अति उत्तम नक्षत्र है। संसार की अनेक सुंदरियों का जन्म इसी नक्षत्र में हुआ है। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री का चेहरा गोल होता है, कोमल अंग होते हैं इनके, मादक नयन होते हैं, वासनायुक्त प्रियतमा होती हैं। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली कुछ विभूतियां भी हैं। योगीराज भगवान श्री कृष्ण का जन्म भी रोहिणी नक्षत्र में ही हुआ था। आचार्य रजनीश ओशो का जन्म भी रोहिणी नक्षत्र में ही हुआ था। महारानी विक्टोरिया प्रथम का जन्म भी रोहिणी नक्षत्र में ही हुआ था। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र सिद्धिदायक राजसिक स्त्री नक्षत्र है। सर्वसत्ताधारी भगवान श्री कृष्ण के जन्म नक्षत्र के जातक की आंखें विशेष आकर्षक होती हैं। भगवान श्री कृष्ण के समान ही आंखें होती हैं इनकी, चंचल नयन होते हैं। जातक ललित कला प्रेमी होता है। जातक बहुत सुंदर होता है। जातक चुंबकीय व्यक्तित्व वाला होता है। जातक सुवक्ता होता है, अच्छी बातें करने वाला होता है और कभी-कभी इनको बातें करने में बहुत अच्छा लगता है। ये गॉसिप करने वाले होते हैं।
ये कवि व्यक्तित्व वाले भी होते हैं, कविता आदि इनको बहुत अच्छी लगती हैं, साहित्य में रुचि रखने वाले होते हैं। ये थोड़े ईर्ष्यालु भी होते हैं। लोग इनसे तो ईर्ष्या करते ही हैं, इनके धन के कारण और इनके सौंदर्य के कारण लोग इनसे ईर्ष्या करते हैं, लेकिन ये भी थोड़ी ईर्ष्या रखते हैं कभी-कभी। ये ईश्वर भक्त होते हैं, धार्मिक होते हैं, तत्वमीमांसक होते हैं, आध्यात्मिक होते हैं, दार्शनिक प्रवृत्ति के होते हैं। ये स्थिर चित्त वाले होते हैं और प्रेम प्रसंगों में रुचिवान होते हैं। कभी-कभी इनके बहुत सारे प्रेम प्रसंग भी होते हैं। ये समाज में सम्माननीय होते हैं और आनंद लेने वाले होते हैं, जीवन का आनंद लेते हैं। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक व्यवहारिक होते हैं, समाज में सबसे अच्छा व्यवहार बना करके रखते हैं। रोहिणी नक्षत्र उर्वरता का, कृषि का और सभ्यता का अग्रदूत है। यह एक उत्पादक नक्षत्र है और विकास के लिए नींव का पत्थर है यह नक्षत्र। जातक उच्च चेतना युक्त होगा। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक विचारवान, सुझाव युक्त तथा सहायक होते हैं। ये रचनात्मक, कला संरक्षक, आत्म अभिव्यक्ति वाले, मजबूत परिवार वाले और कभी-कभी रूढ़िवादी भी होते हैं, परंपरावादी होते हैं और कभी-कभी मौके का फायदा लेने वाले होते हैं, अवसरवादी होते हैं। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले पुरुषों के अंदर और क्या-क्या विशेषताएं होंगी। अभी तक हम स्त्री और पुरुष दोनों के लिए बातें कर रहे थे, अब हम केवल पुरुषों के लिए बात कर लेते हैं। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले पुरुष जातक नाजुक अंग के होते हैं। ये थोड़े दुबले पतले हो सकते हैं अथवा अन्य ग्रहों के प्रभाववश ठिगने भी होते हैं, कभी-कभी थोड़े मोटे भी हो जाते हैं। इनका शरीर लुभावना होता है, मांसल शरीर वाले होते हैं, विशाल कंधे होते हैं, बड़े कंधे होते हैं और प्रभावी आकर्षक नेत्र वाले होते हैं। इनके नेत्र बहुत अच्छे होते हैं। जातक स्वभाव से थोड़ा चिड़चिड़ा होगा और जल्दी नाराज हो जाने वाला होगा, लेकिन फिर जल्दी से शांत भी हो जाएगा, यानी कि क्षणिक क्रोध आएगा, पहले गुस्सा करेगा, फिर बाद में पश्चाताप भी करेगा, तुरंत फिर शांत भी हो जाएगा। लेकिन जातक निर्णय का पक्का होता है। यदि एक बार उसने कुछ सोच लिया तो फिर वो करके ही मानेगा, जिद्दी होता है। जातक अपनी राय या योजनाओं पर हठीला होता है। ये थोड़े भुलक्कड़ स्वभाव के भी होते हैं, चीज़ों को भूल जाने की आदत होती है। कभी-कभी इनके अंदर दूसरों में दोष निकालने की भावना भी होती है। वैसे तो ये सहृदयी होते हैं, सबसे अच्छा व्यवहार बना करके रखते हैं, लेकिन जिससे नफरत करते हैं उसे निसंकोच कष्ट देने वाले होते हैं।
जातक सत्यवादी होगा, सत्य बोलने वाला होगा। कभी कभी ऐसे लोग बिना सोचे समझे मुंह पर भी बोल देते हैं, इस कारण से इनकी बातों का लोग बुरा भी मानते हैं। जातक आज पर विश्वास करने वाला होगा, भविष्य की ज़्यादा चिंता नहीं करेगा। जातक गंभीर और ईमानदार होगा, लेकिन ये थोड़े जल्दबाज होते हैं। जातक के अंदर धैर्य और क्षमा का अभाव होगा। जातक स्वतंत्र जीवन जीने की आकांक्षा रखेगा, इसको किसी का भी बंधन पसंद नहीं होगा। लेकिन कभी-कभी ऐसे लोग बहुत ज़्यादा स्वतंत्रता मिल जाने के कारण गलत रास्ते पर भी चले जाते हैं, पतित हो जाते हैं। इसलिए इनको हमेशा बंधन में ही रहना चाहिए, स्वतंत्र नहीं होना चाहिए। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक के जीवन में 18 से 36 वर्ष की उम्र के बीच में कठिनाइयाँ होती हैं। ये परीक्षा के समय होते हैं। 18 से 36 के बीच में इनको कड़े परिश्रम से गुजरना पड़ता है। इस समय में आर्थिक, सामाजिक और स्वास्थ्य की समस्याएं प्रमुख होती हैं। यह अक्सर देखा जाता है कि इनका जीवन 38, 50, 55 और छप्पनवें वर्ष में सुखद आनंददायक होता है। जातक दीर्घायु होगा। जातक मौत से भयभीत होगा, मृत्यु से बहुत डरने वाला होगा। स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहता है। जातक को दूसरों पर विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि इनको धोखा मिल सकता है। यह सामाजिक नियमों को मानता तो है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर सामाजिक नियमों को तोड़ भी देता है। इस कारण वैवाहिक जीवन थोड़ा कष्टमय होता है। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री के अंदर और क्या-क्या गुण दोष होंगे। स्त्रियों के अंदर पुरुषों के समान ही गुण दोष होते हैं, लेकिन कुछ विशेषताएं होती हैं, वो हम बात कर लेते हैं। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री बहुत सुंदर होती है, रूपवती होती है, अत्यंत आकर्षक नेत्र वाली होती है। इनकी आंखें बहुत ज़्यादा सुंदर होती हैं, मध्यम कद की होती है, गौर वर्ण की होती है। यह राज सम्मानी होती है, ईश्वर और विद्वान भक्त होती है। ये ब्राह्मणों की सेवा करने वाली होती है और भगवान पर बहुत विश्वास रखती है। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री इहलोक और परलोक विज्ञानी होती है। ये अविचलित, चतुर, चालाक और प्रेम संबंधों के प्रति लालायित रहती है। कभी-कभी इनके एक से ज़्यादा भी प्रेम संबंध बनते हैं। ये जीवन का भरपूर आनंद लेने वाली होती है, लेकिन कमज़ोर दिल वाली होती है, थोड़ी इमोशनल स्वभाव की भी होती है और कभी-कभी छोटी-छोटी समस्याओं से घबराने वाली भी होती है।
रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री चिड़चिड़े स्वभाव की होती है और कभी-कभी अपने आप से भी मुसीबतों को आमंत्रित करती है, यानी कि आ बैल मुझे मार वाली स्थिति लाती है। वैसे तो ये बहुत बातें करने वाली होती है, गॉसिप करने वाली होती है, लेकिन यदि कोई गुप्त बात हो, कोई रहस्यमयी बात हो तो उसको अपने अंदर भी रखती है। ये बहुत व्यवहारिक होती है, समाज में सभी से अच्छा व्यवहार बना करके रखती है, लेकिन उकसाने पर कभी-कभी हिंसक भी हो जाती है। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री की शिक्षा मध्यम होती है, इनकी पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं हो पाती, सामान्य पढ़ाई होती है, लेकिन ये कार्य में निहित योग्यता वाली होती है। इनके अंदर कोई ना कोई एक विशेष योग्यता होती है जिस कारण से इनका जीवन चल जाता है। ये स्वभाव से थोड़ी जिद्दी होती है और इसे अपने वैवाहिक जीवन में सुख पाने के लिए जिद छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि यदि ज़्यादा जिद्दी होगी तो इसके वैवाहिक जीवन में परेशानी होगी। इसे अपने पति पर शक करना भी छोड़ देना चाहिए। यदि ये अपने पति पर ज़्यादा शक करेगी तो तलाक आदि की संभावना भी बन जाएगी। सामान्यतया स्वस्थ रहती है। यह अपने पति और संतान को सुख देने वाली होती है, पारिवारिक जीवन जीने वाली होती है। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले स्त्री और पुरुषों के अंदर और क्या-क्या विशेषताएं होंगी। अभी तक हमने स्त्री और पुरुष दोनों की अलग-अलग बातें की, लेकिन आप स्त्री हों या पुरुष हों, आपको ये पूरा सुनना चाहिए, क्योंकि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्रियों के अंदर भी पुरुषों के गुण मिलेंगे और पुरुषों के अंदर भी स्त्रियों के गुण मिलेंगे, जो अभी हमने ऊपर बात की। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाली स्त्री और पुरुष दोनों का स्वभाव कैसा होगा। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक शुद्ध, पवित्र और सुंदर होते हैं। ये ईमानदार व्यक्तित्व वाले होते हैं, ये शक्तिशाली होते हैं, ये अच्छे वक्ता होते हैं, ये बोलने में बहुत निपुण होते हैं, ये स्थिर चित्त होते हैं। जातक स्वरूपवान होगा, जातक सत्यवादी होगा, जातक काम, क्रोध, मद इन सब पर नियंत्रण रखने वाला होगा। जातक शास्त्रोक्त आचरण करने वाला होगा। जातक दानी होगा, परोपकारी होगा, समाज में लोगों की सहायता करने की इच्छा रखेगा। जातक पशुधन से युक्त होगा, जातक धैर्यशाली होगा और अल्प शब्दों में अधिक बात कहने वाला होगा। ऐसे लोगों की बातें कभी-कभी बहुत ज़्यादा गंभीर होती हैं। ये स्थिर विचारी होंगे, बहुत अच्छा विचार करने वाले होंगे, ये तेजस्वी होंगे और संभोग में विशेष रुचि रखने वाले होंगे, यानी कि कामुक प्रवृत्ति के होंगे।
उपरोक्त गुणों के अलावा और भी कुछ इनके गुण हैं। ये लोग शब्दों के खिलाड़ी होते हैं, बोलने में बहुत माहिर होते हैं, वाकपटु होते हैं और कभी-कभी बोल करके अपने काम बनाने वाले भी होते हैं। बातों बातों में दूसरे की मन की तह को खोल देते हैं। जातक मस्तानी बैल की तरह चाल वाला होगा, अल्पभाषी होगा, कम बोलने वाला होगा, लेकिन अच्छा बोलेगा, स्थिर चित्त होगा, कामुक होता है लेकिन ये चरित्रवान भी होगा। रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक को खेती बाड़ी से, फूल बगीचे आदि से, इन सबसे ज़्यादा लगाव होता है। घूमने फिरने के भी शौकीन होते हैं। इनको पहाड़ी क्षेत्रों में घूमना बहुत अच्छा लगता है, ठंडी जगह में घूमना अच्छा लगता है। ये धर्म कर्म में भी अच्छी रुचि रखते हैं और धार्मिक यात्राएं भी करते हैं, तीर्थ यात्राएं करते हैं। परंतु यदि रोहिणी नक्षत्र निर्बल हो तो ये फल फिर अल्प होंगे। अभी तक जो विशेषताएं बताई गई हैं फिर वो ज़्यादा नहीं होंगी। परंतु नक्षत्र निर्बल हो फिर भी ये सुंदर तो होते ही हैं, आकर्षक व्यक्तित्व वाले तो होते ही हैं, क्योंकि सुंदरता ही इनकी विशेषता है। इनके अंदर ये विशेष गुण होता है और ये अपनी सुंदरता के माध्यम से अपने बहुत सारे काम बना भी लेते हैं। ये अपने जीवन में अच्छा धन कमा लेते हैं। जातक लुभावना, स्थिर दिमाग वाला, संगीत, नृत्य, डांस आदि में रुचि रखने वाला होगा, साहित्य आदि में रुचि रखने वाला होगा, जन प्रभावी होगा, सामाजिक सम्मान भी पाएगा। राजनीति में भी कभी-कभी ऐसे लोग सफल हो जाते हैं। ये प्रसन्न चित्त होगा, स्वस्थ होगा और मांसल शरीर वाला होगा। जातक थोड़ा वासनायुक्त भी होगा, कामुक प्रवृत्ति का होगा, कामातुर होगा, ललित आकर्षक वाला होगा। ऐसे लोग उदार भी होते हैं, ऐसे लोग लोगों की सहायता करने की इच्छा रखते हैं। ये शिशु प्रेमी होते हैं, बच्चों से बहुत प्रेम करते हैं। कला, संगीत, विलास प्रेमी होते हैं और ये संगीत आदि में बड़ी रुचि रखते हैं, साहित्य में रुचि रखते हैं। लेकिन कभी-कभी दंभपूर्ण भी होते हैं, कभी-कभी थोड़ा-थोड़ा अहंकार भी करते हैं। और वैसे तो ये समझदार होते हैं, समाज को देख करके काम करने वाले होते हैं, लेकिन कभी-कभी असभ्यों जैसा व्यवहार भी करते हैं। भौतिकवादी होते हैं, आधुनिकता में विशेष आकर्षण रखते हैं और सुख की चाह रखने वाले होते हैं। इनका जीवन बहुत अच्छा होता है। मित्रों, अभी तक हमने जाना कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले स्त्री और पुरुषों का जीवन कैसा होगा। आइए अब हम जान लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र के किस चरण में आपका जन्म हुआ है, तो आपके अंदर इसके अलावा और क्या-क्या विशेषताएं होंगी।
आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म लेने वाले जातक के अंदर और क्या-क्या विशेषताएं होंगी इसके अलावा। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र का प्रथम चरण शारीरिक सुख, आध्यात्म और भोग का द्योतक है, विलास का द्योतक है। रोहिणी नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म लेने वाले जातक छोटे उदर वाले, छोटे पेट वाले, मेढ़े के समान नेत्र वाले, पिंगल वर्ण वाले, थोड़े क्रोधी भी होते हैं, चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं और इनके मन में कभी-कभी दूसरे के धन को हड़पने की इच्छा भी आती है। रोहिणी नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म लेने वाले जातक वासना युक्त होते हैं, कामुक प्रवृत्ति के होते हैं, ये थोड़े लोभी और लालची भी होते हैं। वैसे तो ये बहुत सुंदर बोलने वाले होते हैं, बहुत अच्छा बोलने वाले होते हैं, लेकिन कभी-कभी कटुभाषी भी होते हैं। कभी-कभी बिना सोचे समझे कुछ ऐसा बोल देते हैं कि सामने वाले को बुरा लग जाए। वैसे ये देखने में बहुत सुंदर होते हैं, तीखे नाक नक्श वाले होते हैं, सौभाग्यवान होते हैं और इनको अपने भाग्य का साथ मिलता है। ये शुभ लक्षणों वाले होते हैं। यदि इनको अच्छे संस्कार मिलें, अच्छा माहौल मिले, तो ये अपने जीवन में अच्छा नाम कमाते हैं, अच्छा करते हैं। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में यदि आपका जन्म हुआ है तो आपके अंदर इसके अलावा और क्या-क्या विशेषताएं होंगी। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र का दूसरा चरण विषम स्थिति, भौतिकवाद, आधुनिकवाद और क्रांति का द्योतक है। रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में जन्म लेने वाले जातक की आंखें बड़ी-बड़ी होती हैं, इनकी आंखें बहुत सुंदर होती हैं, ये ऊंची नाक वाले होते हैं, इनके घने केश होते हैं, बाल भी बहुत सुंदर होते हैं, बृहद कंधे वाले होते हैं, कंधे इनके बड़े-बड़े होते हैं, बड़ी-बड़ी भुजाएं होती हैं, इनकी कमर भी कभी मोटी हो जाती है, बड़ी होती है, गौर वर्ण के होते हैं और भद्र आदतों वाले होते हैं, अच्छी आदतों वाले होते हैं, सुबक्ता होते हैं, बातें बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन इनको कभी-कभी छोटे-मोटे रोग भी होते रहते हैं। रोगी जैसे होते हैं, शरीर से ऐसा लगता है कि जैसे कुछ रोग हो, किंतु ये जितेंद्रिय होते हैं, विद्वान होते हैं और समाज में अच्छा नाम कमाते हैं। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण में यदि आपका जन्म हुआ है तो आपके अंदर इसके अलावा और क्या-क्या विशेषताएं होंगी। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र का तीसरा चरण वाणिज्य का, व्यापार का, रचना, लचीलापन, नम्यता और कर्कशता और संपत्ति का द्योतक है।
रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण में जन्म लेने वाले जातक स्थिर चित्त होते हैं, सुंदर नेत्र वाले होते हैं, इनकी आंखें बहुत सुंदर होती हैं, आकर्षक नेत्र वाले होते हैं, ये कोमल शरीर वाले होते हैं और मोहक वाणी वाले होते हैं, बहुत अच्छी बातें करते हैं, इनकी बातें बहुत अच्छी लगती हैं। माधुर्य और हास्य रस में रस लेने वाले होते हैं, निपुण होते हैं, बातूनी होते हैं। कभी-कभी ये लोग बहुत ज़्यादा बातें भी करते हैं, गॉसिप करने वाले होते हैं। लेकिन जातक बहुत धार्मिक होगा, ठोस भक्त होगा, प्रशंसा के योग्य होगा, समाज में इनकी प्रशंसा भी होती है। ये दानी भी होते हैं, परोपकारी होते हैं, समाज में लोगों की सहायता करने वाले होते हैं। रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण में जन्म लेने वाले जातक अंक गणित में निपुण होते हैं अथवा ज्योतिष आदि में गहरी रुचि रखने वाले होते हैं। ये धार्मिक स्वभाव के होते हैं, प्रसन्न मन वाले होते हैं, खुश रहते हैं, लेकिन ये कभी-कभी थोड़े डरपोक भी होते हैं, डरने वाले होते हैं, लेकिन सौभाग्यशाली होते हैं और इनको अपने भाग्य का साथ अच्छा मिलता है। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि रोहिणी नक्षत्र के चौथे चरण में यदि आपका जन्म हुआ है तो आपके अंदर इसके अलावा और क्या-क्या विशेषताएं होंगी। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र का चौथा चरण भौतिकवाद, सुरक्षा, मातृपक्ष और स्वामित्व का द्योतक है। मित्रों, रोहिणी नक्षत्र के चौथे चरण में जन्म लेने वाले जातक मृत पुत्र वाले होते हैं। कभी-कभी इनको संतान से संबंधित समस्याएं होती हैं। ये युवतियों में रत होते हैं। यदि स्त्री है तो ये पुरुषों में रत होगी। लंबी नाक वाले होते हैं, विशाल नेत्र वाले होते हैं, इनकी आंखें बहुत सुंदर होती हैं, बड़े अंग वाले होते हैं, बड़े पैर वाले होते हैं और कभी-कभी स्वजनों के द्वेषी होते हैं। इनके कभी-कभी अपने परिवार से अथवा अपने रिश्तेदारों से, अपने सगे संबंधियों से ही मतभेद होने लगते हैं, उनसे ही परेशानी होने लगती है। लेकिन जातक धनवान होगा, जातक दूसरों का मन समझने में सशक्त होगा, ये बुद्धिमान होगा, भविष्यवक्ता हो सकता है, ज्योतिष आदि में गहरी रुचि रखने वाला होगा, बुद्धिमान होगा, संतुलित जीवन वाला होगा, जातक सत्यवादी होगा और जातक कुलभूषण होगा, अपने कुल का दीपक होगा। मित्रों, आज हमने जाना कि रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्तियों का जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आपका जन्म रोहिणी नक्षत्र जिस दिन था उस दिन आपका जन्म हुआ है तो ये जीवन फल आपके लिए है। यानी कि रोहिणी नक्षत्र के दिन आपका यदि जन्म हुआ है तो ये जीवन फल आपके लिए है। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।